दोस्तों, Pakistan जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, हिंदुओं की जमीन हड़पकर इस्लाम के लिए पवित्र स्थान बनाए जाने की कल्पना के साथ इस देश को जन्म दिया गया था। लेकिन दोस्तों, पवित्र Pakistan बने ना बने, Pakistan पापिस्तान तो पक्के से बन गया है। दोस्तों, आज आप देख लीजिए, Pakistan की सीनेट को Pakistan के ही अधिकारियों ने बताया है कि भैया जी, सऊदी अरब से, खाड़ी के देशों से हमें गालियां पड़ रही हैं। अरबी मुल्लों का कहना है कि उनके देश में जितने भी भिखारी और जेब कतरे पकड़े जाते हैं, उसमें नब्बे फीसदी जेब कतरे पाकिस्तानी हैं। खाड़ी के देशों के जेल भर चुके हैं पाकिस्तानी अपराधियों से। पवित्र Pakistan के लोग खाड़ी में जाते हैं तीर्थ यात्रा करने के लिए, लेकिन ये भैया जी दिखावटी तीर्थयात्री हैं, असलियत में ये भीख मांगने वहां पर जाते हैं। इसलिए आज Pakistan का नाम भारत में नहीं, खाड़ी के देशों में, इस्लामिक देशों में बदनाम हो रखा है। Pakistan जिसे कल तक आतंकवादियों और भिखारियों के एक्सपोर्टर के रूप में जाना जाता था, अब उसकी दुनिया में प्रसिद्धि हो रही है भिखारी और जेब कतरों के एक्सपोर्टर के रूप में। दोस्तों, कई लोगों के कमेंट आते हैं, उनका कहना है कि अगर भारत ने कनाडा को, America को वर्कर्स देना बंद कर दिए तो Pakistan सप्लाई कर देगा। तो भैया जी, Pakistan के लोग कोई काम नहीं कर सकते सिवाय बच्चा पैदा करने के अलावा। और ये बात खुद पाकिस्तानी कह रहे हैं कि भैया जी, इनके स्टूडेंट्स के पास कोई हुनर, कोई कौशल नहीं है। Pakistan से आगे तो भैया जी नेपाल है। नेपाल का क्षेत्रफल हो अथवा आबादी, दोनों ही Pakistan के सामने तो ना के बराबर है। फिर भी आज ह्यूमन रिसोर्स एक्सपोर्ट के मामले में नेपाल पाकिस्तानियों से आगे निकल गया है। जापान ने साढ़े तीन लाख लोग मांगे थे, जिसमें से डेढ़ लाख भारत ने दिए, करीबन इक्यानवे हजार लोग नेपाल ने दिए। Pakistan ने पता है कितने दिए? मात्र दो सौ लोग। Pakistan में टैलेंटेड आदमी खोजना भूसे के ढेर में सुई खोजने के समान है। जबकि दोस्तों, इस्लामिक देश Pakistan को दूसरे इस्लामिक देश, इनके भाई बंधु इनको गालियां दे रहे हैं। हमारे देश में जमीनी सच्चाई देख लीजिए। Pakistan की क्रिकेट टीम आई तो उनके स्वागत में सैकड़ों की संख्या में भारतीय खड़े हो गए। भाई साहब, पाकिस्तानी झंडा लहरा रहे हैं। इसलिए दोस्तों, एक बार नहीं बार बार हमने कहा है कि जिन लोगों ने भारत में रहकर पाकिस्तानी मांग का समर्थन किया, उन्होंने Pakistan तो बनवा दिया, लेकिन रह गए हिंदुस्तान में ही, क्योंकि इन्हें भारत के और बंटवारे करने हैं। खाड़ी के देश Pakistan में चाहे दिन रात जूते मारते रहें, उसके बावजूद भारत में बैठे पाकिस्तानी Pakistan के लिए अपना प्यार उड़ेलते रहेंगे। Pakistan में लोगों को दो वक्त की रोटी जुटाने के लिए एक दूसरे का पेट काटना पड़ता है। इसके सामने भारत में Modi जी फ्री में अनाज बांट रहे हैं, उसके बावजूद ये पाकिस्तानी लोग Modi साहेब को ही गाली देते हैं। सरकार की हर सब्सिडी का, हर स्कीम का सबसे ज्यादा लाभ ये पाकिस्तानी लोग उठा रहे हैं। जेब में आयुष्मान कार्ड धरा हुआ है, लेकिन कहते हैं भारत में इस्लाम खतरे में है। इसलिए दोस्तों, जबकि कर्नाटक हुआ और बिहार हुआ, जहां पर अल्पसंख्यकों के लिए विशेष तौर पर सब्सिडी प्रोग्राम लॉन्च हुआ है, तो हमने Modi साहब से मांग करी है, चुनाव सामने खड़े हैं, क्या बहुसंख्यकों में गरीब नहीं है? बहुसंख्यक गरीबों के लिए, महिलाओं के लिए विशेष तौर पर रियायत, लोन वेवर, सब्सिडी क्यों नहीं दे रहे हैं Modi साहेब? ये नेक काम है, जितने जल्दी किया जाएगा उतना अच्छा होगा।